यार कब तक लड़ेंगे अपनों से? गैस पेट्रोल कर दो। नहीं करना। ये आयशा लड़ाई के लिए नहीं बनी। प्यार करते हैं आरिफ से, उसे परेशान थोड़ी ना करेंगे। अगर उसे आज़ादी चाहिए, ठीक है, वो आज़ाद रहे। चलो।
नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK। एक वीडियो दिखाया जा रहा है, चल रहा है SOCIAL MEDIA पर वायरल है। रिवर फ्रंट पर एक मुस्लिम समाज की महिला आयशा जो एक वीडियो बनाती हैं और सुसाइड कर लेती हैं। आरोप उनके पति पर लगता है। आ, मीडिया उसे जिस तरह से दिखा रही है कि ये दहेज का मामला है,
यार कब तक लड़ेंगे अपनों से? गैस पेट्रोल कर दो। नहीं करना। ये आयशा लड़ाई के लिए नहीं बनी। प्यार करते हैं आरिफ से, उसे परेशान थोड़ी ना करेंगे। अगर उसे आज़ादी चाहिए, ठीक है, वो आज़ाद रहे। चलो।
मीडिया इसे दिखा रही है कि ये मुसलमानों में कट्टरता है, मुसलमान महिला विरोधी हैं, उनके धर्म में समस्या है। मुस्लिम समाज के लोगों को इस पर बात करनी चाहिए, विचार करना चाहिए क्या है मसला। लेकिन कुछ चीज़ें तो साफ हैं कि जिस तरह से इस हत्या को दिखाया जा रहा है, जिस तरह से उस परिवार, पूरे मुस्लिम कम्युनिटी को खड़ा किया जा रहा है, ये व्यक्तिगत उस शख्स के बारे में बात नहीं की जा रही है। तो अगर समाज के तौर पे बात करेंगे तो इसी देश में सबसे ज़्यादा वो कौन लोग हैं जो अपनी बेटियों को दहेज के डर से भ्रूण हत्या करते हैं? वो कम से कम S C, S T, O B C, आदिवासी नहीं है, मुसलमान नहीं है। इसी देश में जाति के नाम पर अगर कोई लड़की किसी गैर जाति में शादी कर ले तो जो हत्या करते हैं वो कौन लोग हैं, वो सब जानते हैं। इसी देश में सबसे ज़्यादा करोड़ों तक दहेज का प्रचलन किस धर्म में और किस समाज में है, ये हमसे आपसे छुपा हुआ नहीं है। मेरी अभी लंबी घटना बहस हुई और मुस्लिम समाज के बारे में मैंने जानने समझने की कोशिश की। मुस्लिम समाज में बिल्कुल दहेज नाम की चीज़ नहीं है। मेहर की रकम तय होती है जो कि लड़के वाले को लड़की वालों को देना होता है। आदिवासी समाज में बिल्कुल दहेज नहीं है। बहुजन समाज में S C, S T, O B C में जो अब एक धर्म विशेष के फोल्ड में है और वो अगर कलेक्टर, I S, I P S या नौकरी वाले हो जाते हैं तो दहेज देते हैं। तो सबसे ज़्यादा जिस देश में दहेज का जो प्रचलन है और दहेज के नाम पर जो हत्या होती है वो किस जाति और किस धर्म में होती है, ये सब आपको पता है। वो कौन लोग हैं? जब डॉक्टर AMBEDKAR इस देश में हिंदू कोड बिल ला रहे थे जिसमें पिता और पति की संपत्ति में महिलाओं को अधिकार था, महिला को तलाक देने का अधिकार मिला, तो वो कौन लोग थे जिस कौन लोग थे जो विरोध कर रहे थे? आपको पता होना चाहिए, वही लोग थे जो आज ट्रिपल तलाक पर कानून बनाने का क्रेडिट ले रहे हैं। मैं फिर मान रहा हूँ, इस देश में सबसे ज़्यादा महिलाओं का शोषण हुआ है, लेकिन उससे भी ज़्यादा बहुजन महिलाओं का शोषण हुआ है, उनके घर में पेट्रियार्की के आधार पे और सड़क पर जाति के आधार पे। उस पर इस देश की मीडिया बात नहीं करती है। इस देश की मीडिया उसको हिंदू मुस्लिम करने में मज़ा आता है, क्योंकि उससे हिंदू के नाम पर S C S T O B C को मोबिलाइज किया जाता है और एक पार्टी विशेष, जाति विशेष और धर्म विशेष के लोगों को फ़ायदा होता है। इसलिए इस खबर को बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जा रहा है, नहीं तो इसी देश की मीडिया कर्नाटक, इस देश में रोज हजारों महिलाओं को रेप का शिकार होना पड़ता है। हाथरस की बेटी को आपने देखा होगा, उन्नाव की बेटी को होगा देखा, और रेप करके मार दिया जाता है, उस खबर को दबा दिया जाता है, क्योंकि उस खबर से जातिवाद की सरांद बाहर आती है, उस खबर से इस देश की धर्म विशेष की आस्थाएं आहत हो जाती है। लेकिन जब एक मुस्लिम महिला की इस तरह की वीडियो सामने आता है तो उसको मीडिया छाती पीटती है, दिखाती है। अच्छी बात है, दिखाना चाहिए, हर तरह की बुराई को बताना चाहिए, लेकिन उसमें जो फैक्चुअल ये है कि उसमें दहेज का शायद मामला नहीं है, उस लड़के का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स था, ये लड़की से उसके संबंध अच्छे नहीं थे, क्योंकि उस वीडियो को आप सुनिए, वो कह रही हैं कि मेरा किसी से कोई मतलब नहीं है, तुम आज़ाद होना चाहते हो तो आज़ाद हो जाओ। वो अपने पति से दुखी थी, नाराज़ थी, गुस्सा में थी और अपने इग्नोरेंस को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। एक मेरी साथी कलीग है, उनसे मेरी बातचीत हुई, इस पर बहस हुई, उन्होंने मुझे एक रास्ता बताया कि इस देश में आपने महिलाओं को आत्महत्या के उस लड़की को मैं दोषी नहीं ठहरा रहा हूँ, उसका एक बड़ा पक्ष है जिस पर बात होनी चाहिए। आखिर इस देश में किसी भी महिला के नाम पर संपत्ति क्यों नहीं है, घर क्यों नहीं है, जमीन क्यों नहीं, यही इंतजाम तो बाबा साहब ने हिंदू कोड बिल में कहा किया था। इस देश में महिलाएं या तो पिता के नाम से पलती हैं, पति के नाम से पलती हैं, या फिर भाई के नाम से पलती हैं। शादी होने के बाद पति अधिकारी है, शादी से पहले पिता अधिकारी है। इसी देश में लोग दस दस लाख दहेज तो देते हैं, लेकिन उसको दस लाख का बिजनेस करने नहीं देते हैं। आप सोचिए, अगर आयशा के पास एक रास्ता होता, उसका अपना करियर होता, वो अपने जीवन में सफल होती, तो क्या वो सुसाइड करती? बिल्कुल नहीं करती। वो लड़ती, कोर्ट जाती, कंपनसेशन लेती, अपने आगे की ज़िंदगी के लिए रास्ता चुनती। मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, टीना डाबी। टीना डाबी आईएएस टॉपर, उन्होंने एक दूसरे आईएएस टॉपर मुस्लिम समाज के लड़के से शादी की, दोनों में नहीं बना, दोनों अलग हो गए। मैं विदेश नहीं जाऊंगा जहां, जहां एंजेलिना जॉली से लेके किम कार्दशियन से लेके और आपको बता दें कि जो शकीरा है वो बिन ब्याही माँ बनती हैं, क्योंकि वो मजबूत सशक्त लड़कियां हैं जो अपने पैरों पर खड़ी हैं, जिनके सर पर छत है, जिनके पैकेट में मनी है। उनको आप डैमेज नहीं कर सकते, उनको आप हंस नहीं सकते। समाज के ताना से भी वही डरते हैं जो आर्थिक रूप से और सामाजिक रूप से कमज़ोर होते हैं। तो सबसे बड़ा दोषी इस देश में अगर महिलाओं का कोई है तो वो व्यवस्था है जिसमें उनको दोयम दर्जे का नागरिक बनाया जा रहा है। मैं फिर कह रहा हूँ, इस देश में महिलाओं का दर्द अगर आपको समझना है तो पेट्रियार्की को समझना होगा, और पेट्रियार्की जो लोग समझ रहे हैं उनको जातिवाद भी समझना होगा। इस देश में महिलाएं दो तरह से प्रताड़ित हैं, एक तो पितृसत्ता पेट्रियार्की की वजह से और दूसरा जाति की वजह से। जो बहुजन महिलाएं हैं वो दो तरह से प्रताड़ित हैं, एक तो उनको अपने घर में पति, पिता और भाई का शिकार होना पड़ता है, रिश्तेदार का शिकार होना पड़ता है, और जब वो सड़क पर जाती हैं तो जाति का शिकार होना पड़ता है। आयशा के मैं साथ हूँ, आयशा, आयशा को सपोर्ट मिलना चाहिए था, लेकिन हमारे यहाँ एक कहावत है, जिस, जिस हिंदू धर्म को हम लोगों का, जिस वैदिक व्यवस्था में हम लोग पले बढ़े हैं, उसमें एक कहावत है कि बेटी के बे, बाप के घर से डोली गई है, पति के घर से अर्थी आएगी। मतलब उसको कह दिया जाता है कि अब जो भी अच्छा बुरा होगा तुम्हें संभलना है, तुम्हें कोई मौका नहीं मिलेगा। मैं फिर कह रहा हूँ, हम उनको अकेले छोड़ देते हैं। कोई भी आदमी सुसाइड तब करता है जब वो अकेला महसूस करता है। आयशा के पिता की जिम्मेदारी थी कि वो उनको मदद करते। अगर आयशा के पति का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स था तो वो लीगल तरीके से उनसे निपटती। अगर आयशा के पति का दहेज भी मांगा था तो वो पुलिस में जा सकती थी। उनको सुसाइड का रास्ता नहीं अपनाना चाहिए था, लेकिन जो सुसाइड का उन्होंने रास्ता अपनाया उसकी भी वजह हम मर्द जिम्मेदार हैं, क्योंकि हम एक पिता के तौर पे, पति के तौर पे और भाई के तौर पे महिलाओं को सशक्त नहीं कर रहे हैं। उनकी नौकरी, उनकी संपत्ति का अधिकार उनको नहीं है, वो पढ़ लिख नहीं रही हैं, इसलिए इस तरह के नौबत आते हैं, उनके आँख के सामने अंधेरा छा जाता है, कोई विकल्प नहीं रहता। मैं इस देश की तमाम, अ, महिलाओं से अपील करता हूं कि एक पति के तौर पे, एक पिता के तौर पे, एक भाई के तौर पे मैं असफल हो सकता हूं, लेकिन आप अपनी ज़िंदगी को मत छोड़िए, आप संघर्ष कीजिए, अपने पढ़ाई, हक, अधिकार, संपत्ति के अधिकार के लिए लड़िए और बेहतर कीजिए जीवन में और आगे बढ़िए। मुझे लगता है मैं सिर्फ मीडिया की वजह से ये बात करने के लिए मजबूर हुआ हूँ। मैं आयशा के साथ हूँ और अगर इसमें दहेज का मामला है तो आरोपी को सज़ा होनी चाहिए। लेकिन एक बात तो तय है कि जिस तरह से मीडिया इस खबर को दिखा रही है वो साफ है कि वो ठीक उसी तरह से है जैसे ट्रिपल तलाक को लेकर मुसलमानों को बदनाम किया जाता है, हलाला को लेकर मुसलमानों को बदनाम किया जाता है, हिंदू मुस्लिम क्या आता है। इस देश में, इस दुनिया में तलाक का कंसेप्ट ही, अ, इस्लाम से आया है। ये ठीक उसी तरह से है जैसे, अ, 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 नो, अ, अ, कोरोना के समय मुसलमानों को जमाती कहकर बदनाम किया गया। तो एक धर्म विशेष को, एक, एक जाति विशेष मुसलमानों को और इस्लाम को बदनाम करने के लिए सब प्रोपेगेंडा है। एक बात तो फैक्ट है कि इस देश में अगर सबसे कम दहेज कहीं है तो वो मुसलमानों के, मुसलमानों में है, आदिवासियों में है, पिछड़ों में है, दलितों में है। सबसे कम किसी में भ्रूण हत्या है तो वो मुसलमानों में है, पिछड़ों में है, दलितों में है, आदिवासियों में है। सबसे ज़्यादा ऑनर किलिंग जात पात के नाम पर और भ्रूण हत्या है तो वो किस जाति और किस धर्म में है वो आप सब जानते हैं, किसी से कोई छुपा हुआ नहीं है।
आयशा को लेकर मीडिया मुस्लिम समाज को कटघरे में खड़ा करना चाहती है। मीडिया में वो ताकत होती है कि जिस समाज को चाहे प्रोपगेस्ट, कर्मकांडी, कौन लोग हैं जिस देश में सबसे ज़्यादा कर्मकांड करते हैं, जिनकी दिन की शुरुआत पत्थर और राशि देख के होती है, वो कौन लोग हैं जो सबसे ज़्यादा आईएएस आईपीएस बनते हैं, बिजनेसमैन बनते हैं और दहेज लेते हैं, वो कौन लोग हैं जो सबसे ज़्यादा शादी में दिखावा करते हैं, वो कौन लोग हैं जो सबसे ज़्यादा जिसके समाज में भ्रूण हत्याएं होती है। मैं फिर कह रहा हूँ, डिवोर्स लेना कोई पाप नहीं है, वो लीगल राइट्स है आपका इस देश में। लेकिन उसके लिए जब हमारी बहन बेटियां, हमारे घर की महिलाएं आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से सशक्त होंगी, अपने पैरों पर खड़ी होंगी, तब जाके वो दहे तिल मतलब तलाक लेके भी अपने पति से, भाई से या पिता से भी अलग रह सकती हैं और एक बेहतर ज़िंदगी जी सकती हैं। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि हमारी माँ, बहन, बेटी कोई ऐसा न बने, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप उसको आर्थिक तौर से और सामाजिक तौर से बहुत सशक्त कीजिए। ये जो टीवी दिखा रहा है आपको, अखबार वाले दिखा रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ एक जाति, एक समाज विशेष को बदनाम करने के लिए है और इसका एक राजनीतिक एजेंडा है। जितना ज़्यादा मुसलमानों को कट्टर, पिछड़ा, अनपढ़, कुमगज, प्रोपेगेंडिस्ट दिखाया जाएगा, उतना ज़्यादा एक पार्टी विशेष को और धर्म विशेष के लोगों को फ़ायदा मिलता है। मैं फिर कह रहा हूँ, आयशा को न्याय मिलना चाहिए अगर आयशा के साथ कोई गलती हुई है तो। लेकिन एक बार फिर सुन लीजिए, जाते जाते वीडियो में ऐसा कह रही हैं कि इसके लिए कोई दोषी नहीं है, कोई जिम्मेदार नहीं है, मैं तुम्हें आज़ादी बकस रही हूँ। इसका मतलब है कि उनके पति का, जो उनके रिश्ते में पति थे, उनका किसी से रिश्ता था जिसको वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी, लेकिन उनके पास कोई विकल्प नहीं था कि वो अपनी ज़िंदगी को साथ फिर से ट्रैक पे लाएं, शुरू कर सकें, और उन्होंने मौत को गले लगाया।
यार कब तक लड़ेंगे अपनों से? गैस पेट्रोल कर दो, नहीं करना। ये आयशा लड़ाई के लिए नहीं बनी। प्यार करते हैं आरिफ से, उसे परेशान थोड़ी ना करेंगे। अगर उसे आज़ादी चाहिए ठीक है, वो आज़ाद रहे। चलो।
ऐसा आपको हिम्मत दिखानी चाहिए थी, आपको हौसला दिखाना चाहिए था, आप सस्टेन करती। सुसाइड कोई रास्ता नहीं है, कोई विकल्प नहीं है। अगर आपके साथ अन्याय हो रहा है तो आप लड़िए, सस्टेन कीजिए। लेकिन आ, मैं फिर कह रहा हूँ, जो मीडिया की मंशा है वो बिल्कुल महिलाओं के साथ खड़ा होना नहीं है। जो मीडिया की मंशा है वो बिल्कुल इस देश की महिलाओं को सशक्त करना नहीं है। अगर ऐसा होता तो आरक्षण, महिला आरक्षण में S C S T O B C के लिए महिलाओं का विरोध नहीं किया जाता। अगर वैसा होता तो इस देश में काली लड़कियां भी एंकर होती। अगर ऐसा होता तो इस देश में काली लड़कियां भी हीरोइन होती। इस देश में रंग रूप कलर को लेकर इस देश की मीडिया, टीवी, अखबार ने जो कहानियां गढ़ी हैं, आप कल्पना कर सकते हैं कि इस देश में कोई काली लड़की जो बहुसंख्यक आबादी है वो कोई मॉडलर हो सकती है नियोमी कैम्बेल की तरह? आप कल्पना कर सकते हैं कि इस देश में कोई काली लड़की रिहाना की तरह दुनिया की मशहूर सिंगर हो सकती है? नहीं कर सकते आप कल्पना। ये सब मीडिया का पाप है, ये सब जाति विशेष और धर्म विशेष के लोगों का पाप है। मैं इसलिए फिर कह रहा हूँ, प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है, आयशा को न्याय मिले अगर दहेज का मामला है तो। और मैं फिर कह रहा हूँ, इस तरह से सुसाइड को महिमा मंडित मत कीजिए। सुसाइड करना कोई विकल्प नहीं है, लेकिन सुसाइड आदमी तब करता है जब वो तमाम परिस्थितियों से घिर जाता है। जैसे रोहित वेमुला भी थे, उनको भी सुसाइड करने के लिए मजबूर किया गया था। पायल तडवी था, जिनको सामाजिक तौर से प्रताड़ित किया गया, उनको सामाजिक तौर से छोड़ दिया गया। मैं फिर कह रहा हूँ, अगर आपके साथ भी कहीं इस तरह के मामले तो उनके साथ खड़े होइए, उनको मजबूती दीजिए, अपनी बहन बेटियों को आर्थिक रूप से सशक्त कीजिए, सामाजिक रूप से सशक्त कीजिए, ये है सॉल्यूशन। लेकिन उन लोगों को जो दूसरे की तरफ उंगली उठा रहे हैं, उनको अपने तरफ भी देखना होगा कि किस जाति धर्म में सबसे ज़्यादा महिलाओं का अपमान है, किस जाति धर्म में सबसे ज़्यादा भ्रूण हत्या है, किस जाति धर्म में सबसे ज़्यादा दहेज है, ये आपको सोचना पड़ेगा। आपकी मेरी प्रतिक्रिया मेरी बिल्कुल निजी राय है। इस राय पर आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है कि ये वीडियो, ये खबर को जानबूझकर पूरे मुस्लिम कम्युनिटी को, एक धर्म विशेष को बदनाम करने के लिए चलाया जा रहा है, ये मीडिया का एजेंडा हिंदू मुस्लिम का एक नया एजेंडा है, या ये सचमुच दहेज का मामला है? आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।